प्रस्तावना। एक स्वस्थ, सुंदर, एकजुट समाज का विचार देश का भविष्य बच्चों पर निर्भर करता है। इसलिए जो लोग बच्चों के समग्र विकास के लिए देखभाल और काम करते हैं वे असाधारण हैं। ऐसे बच्चों का प्रेमी एक असाधारण व्यक्ति थे भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। चौदह नवंबर पंडित जी का जन्मदिन है। भारत में हर साल इस दिन को उत्साह के साथ Bal diwas के रूप में मनाया जाता है। यह राष्ट्रीय दिनों की तरह Bal diwas भारत का एक राष्ट्रीय गौरव का दिन है। नेहरू के जीवित अवस्था से ये मनाया जा रहा है। Bal diwas मनाने का उद्देश्य, बच्चे प्रत्येक राष्ट्र की राष्ट्रीय संपत्ति हैं। बच्चे की देखभाल, सुरक्षा और पूर्ण विकास करना राष्ट्रीय कर्तव्य है और यह बात पंडित जी को एहसास हो गया था। पराधीन भारत की शक्ति बाहर चल रही थी। एक कमज़ोर भारत के उत्थान के लिए उन्होंने राष्ट्रीय प्रगति के लिए बच्चों के विकास को प्राथमिकता दी। भारत में बाल उपेक्षा उनकी दृष्टि से नहीं बची थी, इसलिए नेहरू ने दृढ़ता से घोषणा की, राष्ट्र के भविष्य के बच्चों की उपेक्षा एक राष्ट्रीय अपराध है। नेहरू बच्चों के बहुत शौकीन थे। राजनीतिक उथल-पुथल के बीच भी उनका बच्चों के प्रति उत्साह और उमंग से भरा रहा। बच्चों की संगति में वह अपने व्यस्त जीवन के दर्द और भूल जाते थे। उन्हें सरल बच्चों में शांति और आनंद मिलता था। पंडित जी के बच्चों के प्रति प्रेम के सम्मान में हर साल पूरे भारतवर्ष में पंडित जी के जन्मदिन को Bal diwas के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय नायक नेहरू के जीवन में बच्चों के प्रति प्रेम उनके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण बात है। कार्यक्रम। Bal diwas के अवसर पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न संस्थानों द्वारा Bal diwas समारोह आयोजित किए जाते हैं। इस दिन कई तरह के सांस्कृतिक और सामाजिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। बच्चों के बीच विभिन्न खेल प्रतियोगिताएं और मज़ेदार पोशाक प्रतियोगिताएं आयोजित की बच्चों के बीच विभिन्न खेल प्रतियोगिताएं और मज़ेदार पोशाक प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती है। बच्चों के मनोरंजन कार्यक्रम अधिक सुखद होता है। बच्चों को प्रोत्साहित करने वाले पुरस्कार भी प्रदान किए जाते। देश भर के सभी शिक्षण संस्थानों में बाल उत्सव मनाया जाता है। छात्रों को उत्सव के बारे में पहले से सूचित कर दिया जाता है। विद्यार्थी समय पर विद्यालय आते हैं और प्रभात फेरी कार्यक्रम में भाग लेते हैं। चाचा नेहरू जिंदाबाद और चाचा नेहरू अमर है की आवाज़ प्रभात फेरी को अधिक सक्रिय और सुखद बनाती है। प्रभात फेरी के बाद स्कूल में Bal diwas कार्यक्रम होता है। शिक्षक और बच्चे Bal diwas के बारे में भाषण देते हैं।
दिन के उद्देश्य और महत्व के बारे में छात्र शिक्षक अपने भाषण के माध्यम से नेहरू जी के लिए एक भक्ति प्रस्ताव पेश करते हैं। चाचा नेहरू नव भारत के निर्माताओं में से एक थे। उनका समर्पित जीवन राष्ट्र का एक खुशहाल इतिहास है। उन्हें छात्रों के बीच आयोजित प्रतियोगिताओं के लिए छात्रों को सम्मानित किया जाता है। यह दिवस छात्रों को प्रोत्साहित करता है और उन्हें उनके भविष्य के कल्याण के बारे में सूचित करता है। राष्ट्रीय स्तर पर Bal diwas. हालांकि पूरे भारत में बच्चों को Bal diwas आयोजित किए जाते हैं, लेकिन दिल्ली में आयोजित Bal diwas अद्वितीय है। दिल्ली के सभी स्कूलों के छात्रों नेशनल स्टेडियम में इकट्ठा होते हैं। वहां उनका सामूहिक व्यायाम दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देता है। महामहिम देश के प्रधानमंत्री इस अवसर पर उपस्थित होकर पंडित नेहरू की शैक्षिक घटनाओं को प्रस्तुत करते हैं और उन्हें इसे जीवन में एक उदाहरण के रूप में लेने की सलाह देते हैं। उपसंहार, अगर Bal diwas सभाओं तक सीमित रहता है तो इसका लक्ष्य प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इसके लिए सरकार और लोगों के प्रयासों की आवश्यकता है। बच्चों की विभिन्न समस्याओं के समाधान के लिए सरकारी योजनाओं का विस्तार किया जाना, उनके बौद्धिक और सांस्कृतिक विकास के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। बच्चों के समग्र विकास में राष्ट्रीय प्रगति संभव है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।